Hello friends, cook with taste channel में आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम बनाएंगे केसर बादाम Gond Katira Milk Shake Recipe. तो आइए बनाना शुरू करते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, ये मैंने गोंद कतीरा ले लिया है और 20 से 25 बादाम को हम पानी में 1 से 1.5 घंटे के लिए भिगो देंगे। इसके बाद हम इसे छील लेंगे और थोड़े से केसर को ये मैंने पानी में भिगो दिया था, इसका भी बढ़िया कलर आ गया है। ये देखिए फ्रेंड्स, गोंद कतीरा इस टाइप का होता है। गर्मी के मौसम में इसका यूज़ किया जाता है। यह हमारे शरीर को ठंडक देता है। इसे भिगोने के लिए हम बाउल में डाल देंगे और लगभग आधा गिलास हम इसमें पानी डाल देंगे और 3 से 4 घंटे के लिए हम इसे किचन काउंटर पर ऐसे ही ढककर रख देंगे। 3 से 4 घंटे के बाद आपको यह इस तरह फूला हुआ मिलेगा। अब हम इसका मिल्क शेक बनाना शुरू करते हैं। गोंद कतीरा गर्मियों में खाना चाहिए फ्रेंड्स, यह हमारे शरीर को ठंडक देता है और ताजगी देता है। गोंद कतीरा खाने के और भी कई फायदे होते हैं। अब हम मिल्क शेक बनाना शुरू करते हैं। ये मैंने बादाम को छील लिया है। सबसे पहले हम बादाम को ग्राइंडिंग जार में डाल देंगे और थोड़ा सा दूध डालकर हम इसका पेस्ट बना लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, बादाम का पेस्ट हमारा बनकर रेडी है। अब हम ग्राइंडिंग जार में 2 चम्मच गोंद कतीरा डालेंगे। 2 चम्मच हम इसमें बादाम वाला पेस्ट डाल देंगे और खांड डाल देंगे। खांड की जगह आप चीनी का यूज़ भी कर सकते हैं। थोड़ा सा हम इसमें केसर वाला पानी डाल देंगे, इससे हमारे मिल्क शेक में टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है। अब हम इसमें 2 गिलास दूध डाल देंगे। ये मैंने ठंडे दूध का यूज़ किया है। अगर आप ज़्यादा ठंडा पसंद करते हैं तो थोड़े से आइस क्यूब भी डाल सकते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, कितना बढ़िया केसर बादाम Gond Katira Milk Shake हमारा बनकर रेडी है। ऊपर से कटे हुए बादाम और केसर के साथ हम इसे गार्निश कर देंगे। यह मिल्क शेक बहुत ही कम समय में रेडी हो जाता है और हमारे शरीर को यह ठंडक देता है। रेसिपी आपको कैसी लगी आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब भी करें। Thanks for watching, good bye.